My Mister Unpredictable episode 17। Radhika के ऋषभ को उसके असिस्टेंट के तौर पर चुन लेने के बाद दोनों आपस में हाथ मिलाते हैं और फिर राधिका ऋषभ से उसके जॉब से रिलेटेड डिस्कस करना चाहती थी, इसलिए वो दोनों अभी अपनी अपनी सीट पर बैठ जाते हैं। ऋषभ के उसकी सीट पर बैठते ही राधिका उससे कहती है, ऋषभ जैसे कि मैंने तुम्हें अपने आगे के फ्यूचर प्लान के बारे में अभी कुछ देर पहले बताया ही था, तुम्हें तो अब इसके बारे में पता ही है। राधिका की बात के जवाब में ऋषभ कहता है, जी मैडम। ऋषभ के मुंह से राधिका का अपने लिए बार बार मैडम सुनकर मुंह बन जाता है और वो कहती है, ऋषभ जब हम अकेले में होंगे तो तुम मुझे सिर्फ मेरे नाम राधिका से ही बुलाओगे और दूसरों के सामने तुम मुझे मैडम बुला सकते। राधिका की बात को सुनकर ऋषभ कहता है, जी madam, sorry I mean Radhika. Rishabh के मुंह से अपने लिए फिर मैडम सुनकर राधिका यूज घूरती है, जिससे ऋषभ को अपनी गलती का एहसास होता है और वो जल्दी से अपनी गलती सुधारता है, जिस पर राधिका अपना सर हाँ में हिला देती है और वो आगे कहती है, तो हम कहा थे, हाँ हम मैं तुम्हें अपने फ्यूचर प्लान्स के बारे में बता रही थी, जो तुम्हें अब पता ही है कि मैं अपने पापा की कंपनी को संभालने के साथ साथ अपनी खुद की कंपनी भी खोलना चाहती हूँ, जो मैं खुद के दम पर करना चाहती हूँ और अब मुझे इसके लिए तुम्हारी ज़रूरत होगी, जो मेरी हेल्प कर सके दोनों कंपनियों को मैनेज करने में, जिसके लिए तुम परफेक्ट हो। और हाँ, मैंने अपनी कंपनी की इन्वेस्टमेंट के लिए पैसों का इंतजाम अब्रॉड में रहते हुए ही कर लिया है और अब बस एक बढ़िया बिजनेस प्लान और मॉडल के साथ कंपनी को रजिस्टर और लॉन्च करना है। चलो अब बाकी की डिटेल्स बाद में, अब हम तुम्हारी जॉब के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। राधिका के फ्यूचर प्लान्स को ऋषभ बहुत ही ध्यान से सुन रहा था, जिसे देखकर राधिका भी खुश थी, पर जैसे ही राधिका ऋषभ की जॉब के बारे में डिस्कस करने के बारे में बोलती है तो ऋषभ अपना सर हाँ में हिला देता है। ऋषभ के हाँ करते ही राधिका ऋषभ से पहला सवाल ही पूछती है, ऋषभ तुम रहते कहाँ हो सिटी में? मेरा मतलब तुम्हें अपने घर से एरिया, जहाँ राधिका का सिटी में घर है, पहुंचने में कितना समय लगेगा? राधिका का सवाल सुनने के बाद ऋषभ कहता है, मैडम मैं अभी सिटी में एरिया जी में रहता हूँ, जहाँ से मुझे कंपनी में पहुँचने में लगभग एक घंटे का समय लगता है और मेरे घर से एरिया तक जाने में मुझे लगभग तीन घंटे से ज़्यादा लगेगा। वैसे आप ये क्यों पूछ रही हैं? उद्धरण चिन्ह।
ऋषभ का जवाब सुनकर राधिका के चेहरे पर परेशानी के भाव आ जाते हैं और वो उससे कहती है, ऋषभ मैं चाहती हूँ कि तुम यहाँ ऑफिस का काम खत्म करके मेरे घर यानी एरिया ए में आकर मेरे साथ मिलके मेरी नई कंपनी को मैनेज करने में मेरी मदद करो, जिसको मैं घर से ही ऑपरेट करूंगी। राधिका की बात को सुनकर ऋषभ के चेहरे पर भी परेशानी वाले भाव आ जाते हैं और कहता है, राधिका जी मैं कैसे आपके घर आ सकता हूँ? मुझे तो सिर्फ आपके घर से आना जाना करने में ही छह घंटे से ज़्यादा लग जाएगा, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। ऋषभ की बात को सुनकर राधिका उसी परेशानी वाले भाव के साथ कहती है, ऋषभ मैं तुम्हें अपने घर के पास कोई रूम भी नहीं दिला सकती जिससे तुम मेरे घर आ सको काम करने के लिए, क्योंकि इससे मेरे पापा को हम पर शक हो जाएगा, क्योंकि उन्हें पता चल ही जाएगा कि ऑफिस में इतना काम है ही नहीं कि तुम्हें रोज रोज मेरे घर आना पड़े। जिसके जवाब में ऋषभ भी अपना सर हाँ में हिलाता है।
अभी ऋषभ और राधिका इस परेशानी के बारे में सोच ही रहे होते हैं कि राधिका के दिमाग में एक आइडिया आता है, पर वो उस आइडिया को सोचने के बाद ऋषभ को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली देखने लगती है। राधिका को अपनी तरफ इतनी सीरियसली देखता हुआ देख ऋषभ थोड़ा नर्वस हो जाता है, पर वो फिर भी हिम्मत करते हुए राधिका से पूछ ही लेता है, राधिका मैडम जी आप मुझे ऐसे क्यों घूर रही हैं? ऋषभ का सवाल सुनकर राधिका उसे वैसे ही घूरते हुए कहती है, क्या हो अगर आना जाना ना करके तुम मेरे घर ही रह जाओ। राधिका की बात को सुनकर ऋषभ अचानक से चीख पड़ता है, क्या? जिसका पता उसे भी नहीं चलता कि वो कुछ ज्यादा ही जोर से चीख पड़ा है। आज के एपिसोड में इतना ही। आगे के एपिसोड के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने हमारे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो वो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं।